मित्रों, आत्मा को लेकर आज भी कई शोध जारी हैं और इनसे जुड़े सवालों के जवाब तलाशे जा रहे हैं, जैसे आत्मा क्या है, आत्मा कहाँ निवास करती है और क्या आत्मा को किसी ने बनाया है। इनमें सबसे रोचक प्रश्न है कि आत्मा को किसने बनाया है। हमारे सनातन धर्म ग्रंथों में इस विषय पर विस्तार से प्रकाश डाला गया है। तो चलिए जानते हैं आत्मा से जुड़े इन रहस्यमयी सवालों के जवाब इस वीडियो में। पवित्र हिंदू धर्म ग्रंथ गीता में इस पहलू को काफी गहराई से बताया गया है। श्रीमद् bhagwat geeta के द्वितीय अध्याय के बारहवें श्लोक में बताया गया है कि ना तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था, तू नहीं था, अथवा ये राजा लोग नहीं थे, और ना ऐसा ही है कि इससे आगे हम सब नहीं रहेंगे। वहीं श्रीमद् bhagwat geeta में बताया गया है कि कोई हथियार आत्मा को नहीं मार सकता, ना ही इसे जलाया जा सकता है, पानी इसे गीला नहीं कर सकता और ना ही हवा इसे सुखा सकती है। भगवान श्री कृष्ण इस श्लोक से आत्मा की अमरता का वर्णन करते हुए कह रहे हैं कि ऐसा कोई समय नहीं था जब हम सब नहीं थे, तथा आगे भी ऐसा कोई समय नहीं रहेगा जब हम नहीं रहेंगे। अर्थात भूतकाल में मैं भी था, तुम भी थे, तथा ये समस्त राजा लोग भी थे, तथा भविष्य में भी ये सब रहेंगे, क्योंकि आत्मा अमर है, उसे कभी नष्ट नहीं किया जा सकता। कृष्ण इस तथ्य से भलीभांति परिचित हैं क्योंकि श्री कृष्ण जगत गुरु हैं तथा उन्होंने अपनी आत्मा का ज्ञान प्राप्त कर रखा है, अर्थात आत्म साक्षात्कारी हैं, तथा वह आत्मा की अमरता के बारे में जानते हैं तथा अपने को आत्मा मानते हैं, शरीर नहीं। आत्मा परमात्मा का अंश है तथा जो भी व्यक्ति अपनी आत्मा को जान लेता है वह परमात्मा को भी समझ जाता है। जिस प्रकार पानी की बूंद के बारे में सब कुछ जान लेता है वह समुद्र के बारे में जान जाता है, क्योंकि दोनों एक ही हैं। हम अभी इस शरीर को ही मैं मान रहे हैं, जबकि यह बात हमारा भ्रम है, बल्कि इस शरीर को चलाने वाली जो अदृश्य शक्ति है वही आत्मा है, जो दिखती नहीं परंतु पूरे शरीर को संचालित करती है, तथा जब वह शरीर से निकल जाती है तब मानव शरीर मृत हो जाता है, जबकि शरीर में पांच तत्व विद्यमान होते हैं, जिसके बारे में गोस्वामी तुलसीदास ने बताया है कि क्षितिजल पावक गगन समीरा, पंच रचित अति अधम शरीरा। भावार्थ, पृथ्वी, जल, अग्नि, आकाश और वायु, इन पांच तत्वों से यह अत्यंत अधम शरीर रचा गया है। जो शक्ति शरीर को चलाती है वही आत्मा अजर अमर है तथा कभी नष्ट नहीं होती। मित्रों, इसको इस प्रकार समझा जा सकता है जैसे पंखा, ट्यूबलाइट, वॉशिंग मशीन आदि विद्युत ऊर्जा से संचालित होते हैं और आप जैसे ही बटन को बंद कर देते हैं विद्युत आपूर्ति बंद हो जाती है और मशीन काम करना बंद कर देती है। ट्यूबलाइट बुझ जाती है, मशीनें रुक जाती हैं, जबकि इन उपकरणों में कोई कमी नहीं रहती। जैसे ही बटन चालू करते हैं ये सभी उपकरण पुनः चालू हो जाते हैं। इसी प्रकार आत्मा ऐसी अदृश्य शक्ति है जो शरीर को चलाने वाली है तथा शरीर नहीं है। हमारी सब आत्माएं जिसका अंश है उसे परमात्मा कहा गया है। गीता का ज्ञान जो दे रहे हैं वह श्री कृष्ण के शरीर का आश्रय लेकर परमात्मा ज्ञान दे रहे हैं। यहाँ पर श्री कृष्ण बता रहे हैं कि उनका अस्तित्व भूतकाल में भी था, वर्तमान में है तथा भविष्य में भी रहेगा। आत्मा को किसी ने नहीं बनाया, वह हमेशा से है और सदैव रहेगी।
क्योंकि इस ब्रह्मांड का रचयिता, पालनकर्ता तथा संहारकर्ता भी वही है। कोई भी व्यक्ति जब तक उसमें परमात्मा तत्व विकसित नहीं हुआ हो, अर्थात अपने को वैदेही ना मानता हो, परमात्मा के साथ एकाकार ना हो गया हो, तब तक यह बात नहीं कर सकता। अतः गीता का ज्ञान परमात्मा के ही शब्द हैं। परमात्मा कह रहे हैं कि सब अजर अमर है, वह पूर्ण सत्य है। मृत्यु शरीर की होती है, हमारी नहीं, क्योंकि हम आत्मा है तथा परमात्मा का अंश हैं तथा अजर अमर हैं। हम इस शरीर को चलाने वाले हैं, यह शरीर हमें नहीं। इसके अलावा छांदोग्य उपनिषद में आत्मा का बड़ा ही अच्छा वर्णन करते हुए बताया गया है, आत्मा एव ईदम सर्वम, अर्थात यह आत्मा ही सब कुछ है। सभी विचारों, वस्तुओं और भावों से बढ़कर आत्मा है। ये सर्वथा व्याप्त थी और रहेगी। इसके साथ ही विभिन्न दार्शनिक संप्रदायों में इसकी विभिन्न कल्पनाएं हैं। वैशेषिक दर्शन के अनुसार यह अणु है, न्याय के अनुसार यह कर्म का वाहक है। उपनिषदों में इसे अणोरणीयान महतो महियान कहा गया है। अद्वैत वेदांत में यह सच्चिदानंद और ब्रह्म से अभिन्न है। उपनिषदों में आधिभौतिक, आधिदैविक और आध्यात्मिक सभी दृष्टियों से आत्मत्व पर विचार हुआ है। ऐतरेयोपनिषद में विश्वात्मा के अर्थ में आत्मा को विश्व का आधार और उसका मूल कारण माना गया है। इस स्थिति में अद्वैतवाद के अनुसार ब्रह्मा से उसका अभेद स्वीकार किया गया है। तत्वमसि वाक्य का यही तात्पर्य है। अहम ब्रह्मास्मि भी यही प्रकट करता है। आत्मा शब्द का अधिक प्रयोग व्यक्तिगत आत्मा के लिए ही होता है। तो मित्रों, कैसा लगा आपको हमारा आज का ये वीडियो? अगर आपके पास कोई सुझाव या प्रश्न हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में हमसे अवश्य साझा करें।